मकान में लगी आग में हरियाणा पुलिस का सब इंस्पेक्टर बुरी तरह झुलसा। घटना बल्लभगढ़ की चावला कॉलोनी की है, जहां शॉर्ट सर्किट से लगी आग को बुझाने के लिए पानी फेंक रहे चावला कॉलोनी चौकी इंचार्ज के दोनों पैर झुलस गए और मकान का लेंटर भी गिर गया। फिलहाल चौकी इंचार्ज को बल्लभगढ़ के सिविल अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल कराया गया है। उधर आगजनी के इस हादसे में मकान में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया है। सरकारी अस्पताल में झुलसी अवस्था में दिखाई दे रहा यह हरियाणा पुलिस का सब इंस्पेक्टर बलबीर सिंह है, जो सिटी थाना की चावला कॉलोनी पुलिस चौकी का इंचार्ज है। आज चावला कॉलोनी पुलिस चौकी के पास एक मकान की दूसरी मंजिल से धुआं निकलता दिखाई दिया तो आस पड़ोस में रहने वाले सभी लोग घबरा गए। उन्होंने घटना की जानकारी पुलिस को दी और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को बुलाया तथा आग पर काबू पाया। इस दौरान कुछ हिस्सों में लगी आग को बुझा रहे चावला कॉलोनी चौकी इंचार्ज बलबीर सिंह इस हादसे में झुलस गए और मकान का लेंटर भी गिर गया। घायल अवस्था में बलबीर सिंह को बल्लभगढ़ के सिविल अस्पताल में ले जाया गया, जहां उनकी हालत सामान्य बताई गई। चौकी इंचार्ज बलबीर सिंह की माने तो उनकी चौकी के पास एक मकान की दूसरी मंजिल पर आज दोपहर को आग लग गई। आग को बुझाने के लिए जब वे वहां पानी डालने लगे तो मकान का लेंटर भी गिर गया और वह भी बुरी तरह झुलस गए। बलबीर सिंह की माने तो उन्हें नहीं पता मकान में आग कैसे लगी, लेकिन बताया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट के कारण मकान में आग लगी है।
SI Balbir Singh, चौकी इंचार्ज चावला कॉलोनी।
बलवीर जी, पैर झुलसा है, कैसे झुलसा ये पैर, कैसे लगी थी आग?
एक मकान में आग लगी हुई थी, हमें सूचना मिली जब मैं मौके पर पहुंचा। मौके पर पहुंचने पर तिमंजले पर एक उसमें रोशनदान था, उससे मैं पानी डाल रहा था आग बुझाने के लिए, जो एकदम लेंटर फट गया, मेरा पैर नीचे आ गया, जल गया।
कैसे लगी थी आग, कुछ पता चला?
ये पता थोड़ा सा जैसे भी मैं पता लगा भाई किसी सिलेंडर से आग लगी है।
उधर पीड़ित महिला की माने तो सुबह वह पूजा कर रही थी कि अचानक आग की लपटें निकलने लगी और जोर जोर की धुआं निकलने लगा। उसे नहीं पता यह आग कैसे लगी है।
यहाँ घर की लेडीज थी ना, वो ऊपर चढ़ी हुई थी, तो वो चिल्ला रही थी ऊपर से, तब हम भाग के आए थे यहाँ। तो आग तेजी से पकड़ रही थी ऑटोमेटिकली और धुआं बहुत ज़्यादा था, तो पानी वानी से भी कुछ अंतर नहीं पड़ा। तो फायर ब्रिगेड के पास कॉल की, तब फायर ब्रिगेड वालों ने भिजवाया।
कितना समय लगा फायर ब्रिगेड
ब्रिगेड को कम से कम भी 20-25 मिनट लगे होंगे आराम से।
सामान तो सारा जलिए गया है, कुछ नहीं बचा है। सामान तो देखते हैं कि पहने ओढ़े तक नहीं बचा है, नहीं बिछाने के लिए, नहीं ओढ़ना बिछौना, जेवर जाठी, कपड़ा लत्ता, पैसा कौड़ी।
किस तरीके से आग लगी?
ये तार के फॉल्ट से आग लगा जी।
तार के फॉल्ट से सारा घर का सामान जल गया।
हाँ जी, सारा सामान, एक सुइया भी नहीं बचा। आपको सामने में है, देख लीजिए, कहीं भी है थोड़ा।
उस समय में घर के लोग नहीं थे, अपना ऊपर पर थे, छत पर बैठे हुए।
जिस समय? अच्छा, कैसे पता चला कि आग लग गई घर में?
ये धुआं जो हुआ ना तब पता चला।
वो गेहूं बता रही थी।
इसमें है धुआं जो निकला होगा ना, इसमें तो नहीं निकला, इसमें है निकला होगा तब आदमी दौड़ा होगा और कैसे।